ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। फडणवीस ने दिया इस्तीफा भाजपा से, बनेगी सेना एनसीपी कांग्रेस की हुकूमत। आखिरकार भाजपा को मुँह की खानी पड़ी। जल्दबाजी में रातों रात हुकूमत बनाने का दावा करने वाली भाजपा और अजित पवार को ज़बरदस्त शिकस्त मिली है। हो सकता है कि कल शिवसेना के मुखिया उद्वव ठाकरे वज़ीर आला का हल्फ उठाएंगे, इसी बहाने उद्वव ठाकरे का भी ख्वाब पूरा होगा। लेकिन आज फडणवीस के इस्तीफे से पूरे देश में भाजपा को लेकर गुस्से की लहर उठी है कि भाजपा अपने मुफाद के लिए लोकतंत्र का मजाक कैसे उड़ाते हैं और किसी तरह से मजाक उड़ाने में गुरेज नहीं करते। अजित पवार ने एनसीपी से गद्दारी की और एक चिट्ठी पर 50 विधायकों की हिमायत की दलील दी और गवर्नर ठीक से नहाए धोए बगैर ही शपथ विधि के फराइज को अंजाम दिया। आखिरकार जल्दबाजी की जिल्लत भाजपा को उठानी पड़ी। इन्हें तवक्को थी कि कुछ लोगों की हम यूं ही खरीद सकते हैं, पर बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से निकले की तरह आखिरकार फ्लोर टेस्ट से पहले ही इस्तीफा पेश करना पड़ा। यकीनन यह सदमा भाजपा को महंगा भी पड़ेगा और आने वाले इंतखाबात में अवाम भरोसा भी नहीं कर सकती, क्योंकि फडणवीस ने MAHARASHTRA की अवाम के जज्बात से पिछले 30 दिन से खेल खेला है। पूरे देश भाजपा ने गोया कोहराम मचा के रखा हुआ। कहीं पर भी हम हुकूमत अपनी ही बने, फिर इसके लिए कोई भी अखलाकियात, कोई उसूल, कोई दस्तूर मायने नहीं रखता। और अब इसकी आदत भाजपा वालों को पड़ चुकी है। मोदी अमित शाह ने तो मनमानी कारोबार चलाया, MAHARASHTRA की मौजूदा फडणवीस सरकार ने तो सभी हदों को पार करते हुए, जबकि पूरा देश सो रहा था, पूरा MAHARASHTRA अभी बिस्तर में ही था, तब अचानक फडणवीस अजित पवार ने हल्फ उठाया। महाआघाड़ी हुकूमत यानी शिवसेना, राष्ट्रवादी और कांग्रेस की मिलकर हुकूमत बनने वाली थी, पर इख्तदार की हवस ने भाजपा वालों को सोने नहीं दिया और रातों रात गवर्नर को अपने मिजाज के मुताबिक फैसला लेने पर मजबूर कर दिया। साथ में गोदी मीडिया भी मास्टर स्ट्रोक कहकर चीखती रही। गोदी मीडिया का तो यही काम रह गया है और अब मरकजी हुकूमत की जानिब से इसी तरह का मीडिया बनाया गया है। अगर शिवसेना एनसीपी का इत्तेहाद होता है तो गोदी मीडिया चीखती है, उसूलों को बालाए ताक रखकर सिर्फ इख्तदार हासिल करने के लिए इत्तेहाद किया जा रहा है। सोनिया गांधी को विदेशी और न जाने क्या क्या कह दिया जाता है। वही भारतीय शहरियत को छोड़कर विदेशी नागरिकता हासिल करने वाले अक्षय कुमार को तो सच्चा भारतीय कहा जाता है और प्रधानमंत्री के साथ स्क्रिप्ट मुलाकात भी ली जाती है। मीडिया कन्हैया कुमार को देशद्रोह कहता है, कहते थकती नहीं तो प्रज्ञा सिंह ठाकुर को देशभक्त बनाने की कोशिश की जाती है। सच बोलने वाले रवीश कुमार को बिकाऊ ठहराने की कोशिश की जाती है तो अंजना ओम कश्यप, अमीश देवगन, सुधीर चौधरी, अर्नब गोस्वामी को सही और सच्चे पत्रकार का तमगा दिया जाता है। लिहाजा एक बार फिर गोदिया मीडिया फडणवीस अजित पवार ने कैसे मास्टर स्ट्रोक मारा, इस पर कहानियां बनाई जा रही।
पर न सिर्फ फडणवीस हुकूमत को अदालत ने तमाचा मारा है, बल्कि अब गोदी मीडिया भी अपने सुर बदलने पर मजबूर होती जा रही है। बरोज़ पीर महाआघाड़ी ने ग्रैंड हयात होटल में पूरे एक सौ बासठ रुकन असम्बली की परेड करवाई। जब अदालत ने कल शाम तक अक्सरियत साबित करने का फैसला दिया था तो कैसे बच पाएगी अब भाजपा को तो जलील होना तय हुआ है और उसी के पहले ही फडणवीस ने अपना इस्तीफा पेश किया है। अदालत ने तो कल शाम तक अक्सरियत साबित करने का फैसला दिया दिया है। अब तो कहीं पर बचने की उम्मीद है ही नहीं, तवक्को है ही नहीं। भाजपा का जलील होना तय है। शिवसेना और राष्ट्रवादी ने बड़े सख्त लहजे में भाजपा को धमकी वाले अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा था कि अगर यह MAHARASHTRA है, गोवा या कर्नाटक नहीं, आज संविधान यानी यौम आइन है, अगर गवर्नर हमें हुक्म दे तो सिर्फ 10 मिनट में ही हुकूमत बना सकते, किसी हाल में हमें बुलाना ही पड़ेगा। अगर किसी तरह की ज्यादती हमारे साथ की गई तो हम सबक सिखाने के काबिल है, ऐसा राष्ट्रवादी के मुखिया शरद पवार ने कहा था। इसी तरह से शिवसेना के उद्धव ठाकरे ने भी कहा था कि हम और आने वाले हैं नहीं कहेंगे, बल्कि हम आ चुके हैं, हमारे लिए रास्ता खुला छोड़ो, वरना इख्तदार के लिए घटिया सियासत करने वालों को जमीन में गाड़ने की हिम्मत हम रखते हैं, ऐसी धमकी भी शिवसेना की जानिब से दी गई थी। हासिल इत्तला के मुताबिक जो भी 5 एमएलए भाजपा के खेमे में गए थे, इनमें से 4 की घर वापसी हुई है। भाजपा का ऐसा किरदार इस बार फिर उभर कर आया है। जितना भी रिश्वतखोर शख्स हो भाजपा में जब शामिल होता है तो तमाम काले धब्बे धुल जाते हैं। अजित पवार का भी यही हुआ है। 95,000 करोड़ के सिंचाई मामले में अजित पवार को भी मिली क्लीन चिट। ऐसे वक्त में देना क्लीन चिट जबकि पूरी सियासी सरगर्मियां जारी है, यह शक व शुबहात पैदा करता है। क्या अब मीडिया के साथ अदालत, गवर्नर, इलेक्शन कमीशन सभी मरकजी हुकूमत के एजेंडे पर चल रहे हैं? अब तक तो सिर्फ 2 या 300 करोड़ के गफले करने वाले भाजपा में शरीक होते थे, पर अब तो हजारों करोड़ वालों को भी ना सिर्फ पार्टी में लिया जा रहा है, बल्कि इन्हें नायब वजीर का ओहदा भी दिया जा रहा है। चोरी छिपे इख्तदार पर फाइज फडणवीस सरकार की कोशिश यही थी कि फर्जी चिट्ठी से सरकार तो बना लेंगे, फिर काफी वक्त लिया जाएगा और इसी में उम्मीदवारों को खरीद फरोख्त की फरोख्त से ताकत का मुजाहरा किया जाएगा। और पूरे एक सौ बासठ रुकने असेंबलियों की परेड कराई गई। मोटा भाई के पसीने छूटने शुरू हुए। यह भी उतना ही सच है कि घटिया और गंदी सियासत कुछ वक्त तो चल सकती है, पर हर जगह कामयाब नहीं हो सकती। आखिरकार MAHARASHTRA की जनता से धोखाधड़ी करना मोदी, अमित शाह और फडणवीस को महंगा पड़ा। आने वाले दिनों में शिवसेना यकीनन भाजपा का बदला ले सकती है, इसमें कोई शक नहीं। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।